नमस्कार दोस्तों, technology smartphone चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो के अंदर मैं बेस्ट कैमरा फ़ोन को बताने वाला हूं, जो आप लगभग बीस हज़ार के आसपास परचेज कर पाएंगे। इन सभी फ़ोनों में big battery, super AMOLED display और 5G का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। सो प्लीज़ वीडियो को एंड तक जरूर देखना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले नंबर पे हमने रखा है Poco X four Pro five G, इसे हम एक ऑलराउंडर फ़ोन भी कह सकते हैं। जल्दी से इसके स्पेक्स के बारे में बताते हैं, इसके बाद इसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे। इसका फ्रेम पॉलीकार्बोनेट के साथ आता है, लेकिन बैक पैनल ग्लास का दिया गया है। इस फोन में I P fifty three rated है, यानी हल्का फुल्का पानी गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसमें डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है। इस फोन में एक साथ दो सिम या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर है। इस फोन में six point six seven inch full H D plus super AMOLED display punch hole के साथ दिया गया है। इसमें 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 360 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट और मैक्सिमम 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 मिलता है। इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा जो कि सैमसंग का सेंसर है, 8 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट कैमरे में 16 मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिलता है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो कर सकते हैं। इस फ़ोन में Qualcomm Snapdragon 695 5G processor दिया गया है। इसका अंतुतु स्कोर लगभग 4 लाख के आसपास है। U F S two point two storage type और L P D D R four X वाला रैम लगा हुआ है। इस फ़ोन में लिक्विड कूलिंग सिस्टम भी दिया गया है। यह 5G के सात बैंड सपोर्ट करता है। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए 67 वाट का चार्जर देखने को मिलता है। सिक्स जी बी रैम और sixty four G B internal memory के लिए अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये पे करने होंगे। अब इस फ़ोन के प्रोज की बात करें तो इसमें सुपर एमोलेड डिस्प्ले और 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होने की वजह से डिस्प्ले बहुत ज़बरदस्त है। डिस्प्ले बहुत बेस्ट है, एक हिसाब से कहा जाए कि बेस्ट इन क्लास डिस्प्ले है। इसका डिज़ाइन बहुत अच्छा है, देखने में प्रीमियम सा लगता है। इस फोन में कैमरा भी बहुत अच्छा दिया गया है। 67 वाट का चार्जर दिया गया है, जिससे बैटरी को बहुत फास्ट चार्ज करता है। इस फोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर दिया गया है जो बहुत ही लाउड है। अब इस फोन के कॉन्स की बात करें तो इसमें 4K video recording का सपोर्ट नहीं दिया गया है। इसमें एम आई यू आई होने की वजह से इसमें ब्रॉडवेयर और बग्स देखने को मिलते हैं। Technology Smartphone चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से Technology Smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए लाते रहते हैं। अगला फ़ोन है Redmi Note 10 Pro। चलिए जल्दी से इसके स्पेक्स के बारे में बताते हैं, इसके बाद प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे। इसमें 6.67 inch full H D plus super AMOLED display punch hole के साथ दिया गया है, जो 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 120 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट के साथ आता है, जो एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है। इसमें कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी दिया गया है। इसका बैक पैनल ग्लास का दिया गया है। इसमें क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। 64 फोर मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा, फाइव मेगापिक्सल का सुपर माइक्रो कैमरा और टू मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है। इसका माइक्रो कैमरा कमाल का है। इसमें 4K और फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा यानी सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। फ्रंट कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें स्नैपड्रैगन 732G processor दिया गया है, जो एक पावरफुल प्रोसेसर है। इसमें गेमिंग भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी दो सिम और एक मेमोरी कार्ड एक साथ लगा सकते हैं। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इसमें पावर देने के लिए 5200 एम एच की बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए 33 वाट का फास्ट चार्जर दिया गया है। सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के लिए पंद्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये पे करने होंगे। अब इस फ़ोन के प्रोज की बात करें तो इसका कैमरा बहुत ही लाजवाब दिया गया है। इसका माइक्रो कैमरा बहुत ही बेस्ट है। एक हिसाब से कहा जाए तो best in class camera phone है। इस फ़ोन का डिस्प्ले भी बहुत अच्छा दिया गया है क्योंकि यह एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है। इस फ़ोन का परफॉर्मेंस डिसेंट लेवल का है। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करें तो यह एक 5G phone नहीं है, यह एक 4G phone है। इसके यू आई में बग्स और ब्रॉडवेयर बहुत आते हैं। अगला फ़ोन है Samsung Galaxy F twenty three five G. चलिए जल्दी से इसके स्पेक्स के बारे में बताते हैं, इसके बाद इसके प्रो और कॉन्स के बारे में बताएंगे। इसकी बॉडी पॉलीकार्बोनेट का दिया गया है, लेकिन बैक पैनल ग्लॉसी फिनिश के साथ आता है। इस मोबाइल में एक साथ दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसका लुक बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें 6.6 inch full H D plus I P S display water drop notch के साथ आता है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 दिया गया है। अब बात करें इसके कैमरे की तो इसके बैक में ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा, साथ में एलईडी फ्लैश दिया गया है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट कैमरा 8 मेगापिक्सल का दिया गया है, इससे फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वैसे आप सबको पता ही होगा सैमसंग के फ़ोन में कैमरा बेस्ट क्वालिटी का होता है। इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 750G processor दिया गया है, जो एक 5G processor है। इसमें 5G के 12 बैंड दिए गए हैं। यह एंड्रॉयड 12 पर रन करता है। इसमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए 25 वाट का फास्ट चार्जर का सपोर्ट दिया गया है। यह सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। इस फ़ोन की प्रोज की बात करें तो इसका कैमरा अच्छा है, इसकी इमेज क्वालिटी बेस्ट क्लास की है। इस फ़ोन का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है क्योंकि सॉफ्टवेयर का ऑप्टिमाइजेशन बहुत अच्छे से किया गया है। 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट होने की वजह से इसका डिस्प्ले बहुत स्मूथ चलता है। इस फ़ोन में दो साल तक मेजर एंड्रॉयड अपडेट मिलेगा, जो बहुत अच्छी बात है। यह फ़ोन 5G के 12 बैंड सपोर्ट करता है। एक हिसाब से कहा जाए यह एक फ्यूचर 5G phone है। अब इस फ़ोन के कॉन्स की बात करें तो इसमें स्टीरियो स्पीकर नहीं दिया गया है।
इसके बॉक्स में चार्जर नहीं दिया गया है, चार्जर आपको अलग से परचेज करना होगा, जो कि यह ट्वेंटी फाइव वाट का फास्ट चार्जर सपोर्ट करता है। अभी हमने 15 से बीस हज़ार के रेंज में कुछ स्मार्टफोन के बारे में बताया है। इन फ़ोनों का कैमरा बहुत ही बेस्ट है। एक हिसाब से कहा जाए तो ये सभी फ़ोन एक ऑलराउंडर फ़ोन है, जिनका कैमरा, डिस्प्ले और प्रोसेसर बहुत अच्छा दिया गया है। आशा करता हूँ यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो technology smartphone चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा, जिससे हमारी लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके।